बिहार में पिछले दिनों से गर्मी और उमस के कारण लोगों का जन जीवन अस्त वियस्त हो पड़ा है लेकिन अब राज के कई इलाके ऐसे हैं जिनमें बारिश आंधी और बर्जपात की संभावना जताई जा रही जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिलने की उमीद है बता दें कि मौसम विभाग ने इसके लिए अलर्ट भी जारी कर दिया है मौसम विभाग के पुरवानुमान के अनुसार इन इलाकों में कहीं बूंदा बांदी होगी तो कई जगों पर मध्यमस्तर की बारिश हो सकती है वहीं विभाग ने आंधी और बजपात का भी अलर्ट जारी किया है बता दें कि मौसम विभाग ने राजधानी पटना सीतामडी मधूबनी के कुछ इलाकों के लिए अलर्ट जारी किया है मौसम विभाग के अनुसार इन इलाकों में 30 से 50 फीसदी प्रती घंटे की रफतार से आंधी चलने के आसार है ऐसे में विभाग ने इस हिस्सों में तेज आंधी और बारिश ने लोगों की परिशानी बढ़ा दी थी इस आंधी की कारण मोतिहारी में कच्चे घड़ों के छपपर उड़ गए तो कहीं बड़े पेर भी गिर गए साथी बारिश ने किसानों को भी काफी शती पहुँचाया था खास तोर पर इस आंधी पानी से आम के बागों और मकई की फसल सबसे जादा प्रभावित हुई थी वहीं परसाशन भी इस शती का आंकलन करने में जुटी हुई है वहीं इस तरफ मौसम विभाग के मताविक बिहार के कई ऐसे जिले हैं जिसमें बारिश के आसार जताए जा रहे हैं इन मौसम विभाग की अगर माने तो सबसे जादा बारिश किशन गज में तो वहीं वेस्ट चमपारन में सबसे कम बारिश होने की संभावना है पुर्णिया में पुर्णिया में हाँ अरे बाबुजी दिल्ली बंबई में घर खाइदना अच्छी बात है लेकिन अपने घर पे घर खाइदना बड़ी बात है देखिए पुनिया में पनोर्मा सिटी और पनोर्मा हाइट दोनों जगा का अप्शन प्लब है देखिए और बुक कराईए मतलब अपने शहर में अपना घर जी बिलकुन अब कीज़े घर वापसी पुनिया के पैनोर्मा सिटी और पैनोर्मा हाइट में Panorama City और Panorama High आपके शहर में आपका अपना घर